नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज के इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, रोजाना की तरह हम फिर से आप सभी लोगों के लिए airlines और travel से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की खबरों को लेकर आ चुके हैं। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इन बड़ी खबरों को। और पहली बड़ी अपडेट यहाँ पर दुबई की फ़्लाइट को लेकर आ रही है। आपको बता दें कि दुबई जाने के लिए अब पुणे एयरपोर्ट से भी नई फ़्लाइटों की शुरुआत की जा रही है। कोरोना वायरस के कारण इन फ़्लाइटों को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब फिर दोबारा से पुणे एयरपोर्ट से सुबह के सात बज के पचास मिनट पर दुबई के लिए नई फ़्लाइटों की शुरुआत की जा रही है। सो फ्रेंड्स, यदि आप पुणे एयरपोर्ट से दुबई के लिए travel करके जाना चाहते हैं तो अब आप आसानी से travel करके जा पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और अगली खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि स्पाइस जेट से आ रही है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि स्पाइस जेट के पास भी बोइंग 737 मैक्स एयरक्राफ्ट पड़े हुए थे जो कि पिछले दो सालों से बंद पड़े हुए हैं। लेकिन अब यहाँ पर स्पाइस जेट फिर दोबारा से बोइंग 737 मैक्स एयरक्राफ्ट को दोबारा से सर्विस में लेने की तैयारियां शुरू कर रही है और अगले 10 से 15 दिनों में स्पाइस जेट बोइंग 737 मैक्स एयरक्राफ्ट से अपनी उड़ानों को चालू कर सकती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको ये बताना चाहेंगे कि राकेश झुनझुनवाला जो कि अपनी नई airlines कंपनी आकाश airlines की शुरुआत कर रहे हैं, उन्होंने भी बोइंग 737 मैक्स एयरक्राफ्ट के ही 70 से ज़्यादा प्लेन ऑर्डर किए हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर एयर इंडिया से जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि टाटा ग्रुप ने एयर इंडिया को एक्वायर कर लिया है और इसी के साथ अब टाटा ग्रुप के पास कई सारी airlines कंपनियां हो चुकी हैं। आपको बता दें कि टाटा ग्रुप के पास पहले से ही विस्तारा और एयर एशिया इंडिया थी और इस एक्वायरिंग के बाद अब टाटा ग्रुप के पास एयर इंडिया के साथ साथ एयर इंडिया एक्सप्रेस भी हो चुकी है। सो टोटल यहाँ पर टाटा ग्रुप के पास चार airlines कंपनियाँ हैं। यहाँ पर पहली airlines कंपनी विस्तारा है जो कि full service carrier airlines company है। एयर इंडिया भी full service carrier airlines company है और इसके अलावा एयर इंडिया एक्सप्रेस और एयर एशिया इंडिया ये दो airlines कंपनी है जो कि लो कॉस्ट कैरियर airlines कंपनियां हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर टाटा ग्रुप का टारगेट है कि एयर एशिया इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस इन दोनों airlines कंपनी जो कि low cost carrier airlines company है, इन दोनों को आपस में मर्ज कर दिया जाए और एक airlines कंपनी बनाई जाए। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर गोवा एयरपोर्ट से जान लेते हैं। आपको बता दें कि बीते कल गोवा एयरपोर्ट का जो रनवे है वहाँ से कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम सामने आई है। गोवा एयरपोर्ट के रनवे को तकरीबन एक घंटे के लिए बंद रखा गया था। मामला कुछ ऐसा है कि इस एयरपोर्ट के रनवे की जो लाइट्स है वो लाइट्स ख़राब हो गई थी, जिस कारण से इस एयरपोर्ट के रनवे को तकरीबन एक घंटे के लिए बंद रखा गया और एक घंटे के बीच में कोई भी फ़्लाइट को इस रनवे पर ऑपरेट नहीं करने दिया गया।
इसके साथ साथ फ्रेंड्स, यहाँ पर भारत सरकार की तरफ से एक बड़ी जानकारी शेयर करके बताई गई है। भारत सरकार यहाँ पर कोशिश कर रही है कि भारत में फिर दोबारा से नॉर्मल बेसिस पर फ़्लाइटों को चालू किया जाए। आपके साथ ही टाइम्स नाउ की एक रिपोर्ट शेयर करना चाहेंगे जो कि खुद सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरफ से बताया गया है। आप भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है, civil aviation minister Jyotiraditya Scindia on Thursday said the government is evaluating the process for normalising international flight operation. यानी कि भारत सरकार जो है यहाँ पर कोशिश कर रही है कि नॉर्मल बेसिस पर फ़्लाइटों को चालू किया जाए। आगे लिखा है, the minister stated that it want to return to normalcy while keeping in mind the corona virus pandemic situation in certain part of the world. तो यहाँ पर भारत सरकार को भी पता है कि दुनिया के कई सारे देशों में अभी भी कोरोना वायरस के हालात ठीक नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद भी भारत सरकार कोशिश कर रही है कि नॉर्मल बेसिस पर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को चालू किया जाए। इस न्यूज़ में इस बात की जानकारी दी गई है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की airlines और travel से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को Subscribe करके रखें ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।